जैमातादी दोस्तों, World Best Magic में आपका हारदिक स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए comment box में जैमातादी जरूर लिखें दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हनुमान जैनती साल 2022 में कब बनाई जाएगी? और इसकी पूजा का सुब मूरत क्या होगा? इसके लावा हम आपको बताएंगे हनुमान जैनती की पूजन सामगरी और संपून पूजा विधी के बारे में लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल वर्ल्ल बेस्ट मैजिक को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब करके बेल आइकन डबा दें साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों हनुमान जहनती के दिन राम भक्त हनुमान जी की पूजा का विधान है चैतर मास के सुक्ल पक्ष की पूनमा के दिन हनुमान जी का जन्म माना जाता है हनुमान जी को कल्यूग में सबसे प्रभाव साली देवता माना जाता है हनुमान जी बगवान सिव जी के ग्यारवे रुद्र अफतार माने गए हैं और इनके पिता का नाम केशरी और माता जी का नाम अंजना था बजरंग बली बगवान सिरी राम जी के परम भक्त थे ये दिन हनुमान भक्त के लिए बहुत ही महत्पून होता है इस दिन भक्त बजरंग बली के नाम का प्रत रखते हैं इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला और बूंदी के प्रसाथ का भोग लगाते हैं इस दिन लोग हनुमान मंदिर जाकर हनुमान चालीसा का पाट करते हैं वहीं कुछ लोग इस दिन अपने घरों में सुन्दर कांड वार्रामाण का पाड़ भी करवाते हैं। हनुमान जी को चिरिन जीवी कहा जाता है, जिसका अर्थ है कभी ना मरने वाला। बजरंग बली अपने भक्तों से सीगर ही प्रसन हो जाते हैं। हनुमान जी को बजरंग बली के लावा पौवन सुत, पौवन कुमार, अंजनी सुत, बाली बीमा, महावीर, संकट, संकट मोचन, मारुसुता, मारूती, अंजने और रुद्र नाम से भी जाना जाता है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में हनुमान जैनती कम मनाई जाएगी। तो आपको बता दें कि हनुमान जैनती 16 अपरेल 2022 दिन सनिवार को मनाई जाएगी और पूनमा तिति की सुरुवात 16 अपरेल 2022 की प्राता काल 2 बचकर 25 मिनट पर होगी और पूनमा तिति की समापती 17 अपरेल 2022 की प्राता काल 12 बचकर 24 मिनट पर हो जाएगी और बात करें पूजा के सुमूरत की तो आपको बता दें के हनुमान जी का जन्म मद्द दुपहर में हुआ था इसलिए पूजा के दो सुमूरत बन रहे हैं इस दिन अबजीत मूरत सुबा ग्यारा बचकर पच्पन मिनट से लेकर दोपहर बारा बचकर सेटालिस मिनट तक रहेगा और विजय मूरत दोपहर दोपहर दोपचकर तीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बचकर एक्किस मिनट तक रहेगा आप इन दोसु मूरत में हनुमान जैनती की पूजा कर सकते हैं चलिए अब जानते हैं हनुमान जैनती की पूजन सामगरी के बारे में आप पूजा के लिए एक लकड़ी की चोकी या पटा ले लें लाल कपड़ा और लंगोट हनुमान जी की मूर्ती या फोटो इसके लावा अक्षत, तुलसी का पत्ता, धूप, दीप, घी, केले, लाल फूल, माला, चमिली का तेल, सिंदूर, रोली, चंदन, जनेव, इत्र, लड़ू, पान का बीड़ा, नैवेद में गुड़ और भुने हुए चने, बेसन के लड़ू आदिसामगरी ले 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 दोस्तों, इस दिन प्रत रखनेवालों को खुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, हनुमान जी की पूचा में ब्रहमचर का विशेश रूप से ध्यान रखा जाता है, इसलिए आपको हनुमान जैन्ती के एक दिन पहले से ही बुनेता, ब्रहमचर का पालन करना चाहिए, और इस दिन जमेन पर सोना चाहिए आप हनुमान जैन्ती के दिन सुबा उट कर राम सीता और हनुमान जी का इसमरण करके इसनान करने के बाद साफ एम सच्चवस्त धारण करें और फिर फूर दिसा की ओर मुख करके लाल आसन पर बैठ जाएं अब आप एक लकड़ी की चोकी लें और उसे गंगा जल छिड़कर सुद्द कर लें अब उस पर आप लाल रंग का वस्तुर बिचा लें कपड़ा बिचाने के बाद आप हनुमान जी की मूर्ती या फोटो इस्थापित कर दें साथ में सीता राम की प्रतिमा भी इस्थापित करें अब आप ब्रत का संकल्प लें और अपनी मनो काम ना बोलें इसके बाद हनुमान जी के आगे चमेली के तेल का एक दीपक जलाएं अब उन्हें जल का छीटा दें फिर लाल पुस्प, चोड़ला और सिंदूर अर्पित करें हनुमान जी को लाल लंगोट या जनिव भी चढ़ाएं इत्र छड़कें इसके बाद आप हनुमान चलीसा या हनुमान जी के मंत्रों का जाब करें आप ओम स्री हनुमंते नमा का जाब करें आप बजरंग बांग या राम इस्तुती का पाड़ भी करें ध्यान रखें कि हनुमान जी को भोग लगाते समय आप तुलसी का पत्र अवस रखें क्योंकि तुलसी का पत्ता हनुमान जी को अतिप्री है इसके बाद आर्ती करके भोग लगाएं भोग में आप गुर्चना या बूंदी या बेसन के लड़ू का भोग लगाएं इस तरह से आप विद्वच पूजा को संपन्न करें अंत में आप हनुमान जी से छमा या चना अवस्य करें पूजा में हुई भूल की छमा अवस्य मांगें क्योंकि अक्सर जाने अन जाने में पूजा में कोई न कोई भूल हो जाती है दोस्तों अगर हो सके तो इस दिन बंदरों को गुड और चना अवस्य कहिलाएं इस दिन बंदरों को गुड और चना खिलाना काफी सुब माना जाता है और इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला चड़ाने से आपकी जो भी मनो कामना होती है वह सीगर पूरी हो जाती है तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जै मातादी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवज से पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और साथ इसाथ चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद